हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Comics Times में। ये स्वर्ग की AADAMKHORON KA SWARG का पहला भाग हमने समाप्त कर दिया था, यहाँ से दूसरा शुरू करते हैं। तीव्र विष के भरे नुकीले दांत ध्रुव की तरफ बढ़े। मौत अगले ही मोड़ पर खड़ी थी, लेकिन ध्रुव का दिमाग आज़ाद था। सांप की सबसे कम बड़ी कमजोरी उसके उसका की पूंछ होती है। ध्रुव ने भारी जूते हवा में उठे और सर्प मानव का पूंछ पर आ गिरा। सर्प मानव चीख कर पलटा। ध्रुव के सीने पर दबाव ढीली डालती उसकी कुंडली खुल गई। इस मौके का भरपूर फायदा उठाते हुए ध्रुव ने पास की डाल से एक सख्त और नुकीली टहनी तोड़ ली। उसका हाथ बिजली सी तेजी से आगे बढ़ा और टहनी सर्प मानव के तालू में बैठ गई। सर्प मानव ने तेजी से मुँह बंद करना चाहा, लेकिन नुकीली टहनी पैने तीर के तरह उसके तालू को भेदती हुई उसके मस्तिष्क में घुस गई। आ उसके मुँह से खून का फव्वारा टूट फूट पड़ा। एक मिनट तड़पने के बाद सर्प मानव का शरीर शांत हो गया और तभी वह विशाल पेड़ शांत हो गया। ध्रुव का पीछा कर रही आकृति भी चकित रह गई। वह इतने खतरनाक प्राणियों प्राणी को इतने आसानी से ख़त्म कर कर सकने वाला व्यक्ति सिर्फ ध्रुव ही हो सकता है। इस प्राणी की ऊपरी खाल तो जरूर सख्त है, परंतु अंदरूनी भाग हमारी तरह ही कोमल और मुलायम है। पर इसके चक्कर में मैं मैं तो मैं उस झुंड को भूल ही गया जिसके बचने के लिए इस पेड़ पर चढ़ा था चढ़ा हूँ। पत्तों के चरमराने की आवाज़ पेड़ के नीचे तक आ चुकी थी। ध्रुव ने पत्ते हटाकर सावधानी से नीचे झांका और तभी वह विशाल विशालकाय पेड़ बुरी तरह से हिल उठा। तो यह है वह झुंड जिसके चलने से इतना इतने पत्ते चरमरा रहे थे। कड़ड़। इस इस बार ध्रुव के सामने वास्तव में उसकी मौत का फरमान था। इससे पहले कि ध्रुव कूद कर किसी दूसरे पेड़ पर जा जा, जा सकता, दूसरी टक्कर लगी। धम! और वह भीमकाय पेड़ जड़ के समेत उखड़ गया। चर। बचने का एक ही रास्ता है कि मैं पेड़ के गिरने की विपरीत दिशा में कूदूं, धीरे कूदूं इधर जिधर यह गेंडा खड़ा है। ओह!
मानवी जन स्वामी जानते हैं जानते थे कि तुम अपनी मूर्खता से बाज नहीं आओगे, इसीलिए उन्होंने हम सबको सतर्क कर कर दिया था। भारी भरकम पैर ध्रुव को कुचलने के लिए आगे बढ़े, परंतु ध्रुव की विद्युत गति से, से उसे बचा लिया। धम। इस इस तरह इसका सामना ज़्यादा देर तक नहीं किया जा सकता। धड़ाक। इसीलिए इसीलिए अब मुझे वही करना पड़ेगा जो मैं नहीं करना चाहता। अगले ही पल ध्रुव के हाथों में एक पिस्तौल चमकी और पलक झपकते ही गोलियाँ दबी। धाएँ धाएँ धाएँ, लेकिन वो बेअसर रही। हा हा हा, अरे मूर्ख, इन गोल मामूली पिस्तौलों से तो साधारण गेंडा पर भी असर नहीं होता। फिर तो मैं गेंडा मानव हूँ। लगता है ध्रुव को मेरी मदद की ज़रूरत है। लेकिन इससे पहले कि वह आकृति हाँ ध्रुव का पीछा कर रही आकृति समझ गई कि मदद का वक्त आ गया है। लेकिन इससे पहले कि वह ध्रुव नीचे वह आकृति नीचे उतरती, ध्रुव तेज़ी से एक तरफ़ भागा। मुझसे बचकर भागना असंभव है बच्चे। गेंडा मानव भी तेज़ी से ध्रुव के पीछे भागा। ठीक वैसा ही जैसा मैंने सोचा था, यह यह बिना सोचे समझे मेरे पीछे आ रहा है। अगर मुझको इस इस जंगल का नक्शा सही रूप से याद है तो इसके आगे दलदल शुरू हो जाता है। ध्रुव रुका और पलटा। रुक गया हाँ तो तुम शांति से मरना चाहते हो, डरो मत, एक सेकंड में सब खत्म हो जाएगा। वह ध्रुव को पकड़ने लपका, लेकिन ध्रुव तेज़ी से एक तरफ़ हट चुका था। यह यह क्या, यह तो दलदल है। अपनी सारी अमानवीय ताकतों को बावजूद तड़पते गेंडा मानव का शरीर धीरे धीरे दलदल में गायब होने लगा। आ और शीघ्र ही दलदल ज़मीन ने गेंडा मानव को पूरी तरह निगल गया। फिर ध्रुव से अपनी मंजिल की तरफ़ बढ़ चला। वाह वाह, मेरे रिवॉल्वर की गोली गेंडे के शरीर में घुसने को बेताब थी, पर उसकी ज़रूरत नहीं पड़ी। ध्रुव की मंजिल अब सामने थी। इस घने जंगल में यह आधुनिक इमारत और इसके पहरेदार पहरे पर गश्त लगाते यह मानव पहरेदार। अगर इस जंगल में कहीं इन प्राणियों का अड्डा है तो वह यही होगा और इन मानव पहरेदारों से सिद्ध होता है कि प्राणी वास्तव में मनुष्य ही हैं।
और यह किसी यंत्र के सहारे ऐसे बने हुए हैं। मैं इस तरह के तीन प्राणियों से मिल चुका हूँ। अब सवाल यह है कि वह कौन सी ऐसी वस्तु है जो इन तीनों प्राणियों के पास थी। सोच ध्रुव सोच। परंतु तभी एक गुड़गुड़ाहट ने उसकी विचारधाराएँ तोड़ दी। गुर्र। हाँ हाँ, मिल गया, मिल गया। हैं? ध्रुव संभल भी न पाया था कि तड़ाक। आह! ध्रुव थक गया है। अब वह शायद इस इससे न जीत सके। ध्रुव वास्तव में थोड़ी थकान महसूस कर रहा था। उसमें अपनी तरफ़ बढ़ खतर बढ़ता खतरनाक पंजे रोकने तक की ताकत नहीं बची कि तभी एक मिनट, यह कलाई पर बंधा पट्टा? ओह! हाँ, यही तो है वह चीज़ जो इन तीनों के पास थी। तड़ाक। बाएँ हाथ की कलाई पर बंधा बंधा यह पट्टा। इस ख्याल ने ध्रुव में एक नई शक्ति का संचार कर दिया। यह शक्ति थी सत्य की, न्याय की, आ तड़ाक और दृढ़ विश्वास की दृढ़ विश्वास की। धड़ाम। भेड़िया मानव में इस शक्ति का साह सह पाने की ताकत नहीं थी। यह तो गया, अब देखना है कि इस पट्टे का क्या रहस्य है। ध्रुव ने पट्टा खोला और धीरे धीरे उसकी आश्चर्य आश्चर्यचकित आँखों के सामने भेड़िया मानो सिर्फ़ मानव रह गया। तो मेरा ख्याल सही था। वाह, तो यह है इन इन जानवरों का रहस्य। अब देखना यह है कि यह पट्टा मुझ पर असर करता है या नहीं। ध्रुव ने पट्टे को का लॉक दबाया। लेकिन कुछ नहीं हुआ। यानी इस पट्टे के अलावा कोई और चीज़ भी है जो इनको ऐसा प्राणी बनाती है। यह सवाल अंदर अंदर घुसने का है। अब सवाल अंदर घुसने का है और जवाब है गश्त लगाता उधर लगाता उधर आ रहा है। यह पहरेदार तड़ाक। और दो मिनट बाद जब ध्रुव इमारत की ओर बढ़ा तो उसको पहचानना नामुमकिन था। ओफ, यह भेड़िया इधर ही आ रहा है। मिला कहीं नहीं। और ध्रुव बेधड़क अंदर घुसता चला गया। ओफ, ध्रुव तो अंदर गया और यह शैतान पहरे पे खड़ा हो खड़ा हो गया। इसके हटाने का हटने का इंतज़ार बेकार है। वह गश्त लगा लगाता पहरेदार जैसे ही मोड़ पर मुड़ेगा, मेरी रिवॉल्वर निशाना ले लेगी।
इनकी खाल इतनी मोटी है कि गोलियाँ शायद असर ना करें। लेकिन आदमी या जानवर, सबके शरीर में एक ऐसी जगह ज़रूर होती है जहाँ गोलियाँ बेअसर नहीं होती और वो है नज़र और वो है नज़र है आँख। निशानेबाज का निशाना हमेशा की तरह अचूक था। साइलेंसर लगे रिवॉल्वर में से एक हल्की सी पिट की आवाज़ हुई। वह आकृति तेज़ी से आगे लपकी। इससे पहले कि पहरेदार वापस आए, मैं इसको ठिकाने लगा देता हूँ। इमारत के अंदर हो लूँ। लेकिन किस्मत कुछ और ही खेल रही खेल खेल रही थी। अरे पीटर अभी अभी यहीं तो आकर खड़ा हुआ था, कहाँ चला गया? और और ज़मीन पर खून के ये धब्बे, घसीटे जाने का निशान। यह निशान भेड़िया झाड़ियों की तरफ़ जा रहा है और झाड़ियों के बीच थी भेड़िया मानो पीटर की लाश। अंदर। यहाँ तो आधुनिक शस्त्रों का भारी स्टॉक है। इतने हथियार से तो एक सेना के लिए भी ज़्यादा है। इन प्राणियों का इरादा क्या है? दूसरी तरफ़। आँखों में गोली आँखों में गोली आँखों में गोली हूँ सर्प मानो नूरा और गेंडा मानो रासुका भी वापस नहीं आए। इन सब का सिर्फ़ एक मतलब है कि ध्रुव यहाँ आ चुका है। ध्रुव इस नई आफत से बेखबर था। शीत कक्ष शीत कक्ष में रखी बोतलें और जारों की लाइन और ये लेबल? हर हिंसक जीव के नाम की एक शीशी आ शीशी या जारी जार है। सिर्फ़ सिंह के नाम का जार नहीं, क्योंकि इस दुनिया में सिर्फ़ एक ही नरसिंह है और एक ही रहेगा। तुम। आप बोल नादान, तू इस वक्त दुनिया के होने वाले संस्था के सामने खड़ा है। सिखाने में वक्त लगाता है सेवक, सीखने में वक्त लगता है सेवक, वक्त लगता है। पहले इस पहले इसको इसके असली रूप में तो लाओ। तुम्हारी कलाई का पट्टा बता रहा है कि तुम पर इसने असर नहीं किया, हालाँकि तुम इसका रहस्य जान चुके हो। तुमको मैं यह सब इसीलिए बता रहा हूँ क्योंकि शीघ्र ही तुम भी हम में से एक बने बनने जा रहे हो। इन बोतलों में वे सूक्ष्म जीव जीवाणु कैद हैं जिन जिनको वैज्ञानिक जीन्स कहते हैं। इन जीन्स के एक बार मानव शरीर में प्रवेश होने के बाद जब यह पट्टा पहना जाए जाता है तो इस पट्टे में लगे यंत्र उस जीवाणुओं को सक्रिय कर देते हैं और फिर तब तक तब तक यह पट्टा चालू रहता है, मानव पशु बना रहता है। अब तुम बताओ, तुमने भेड़िया मानव पीटर की आँखों में गोली क्यों मारी? गोली? मैंने उसे कोई गोली नहीं मारी। खैर, मैं तुम्हें बहुत खुश हूँ। आज से तुम मेरे प्रमुख सहायक बनकर रहोगे। जखीरा, इसको बाघ बाघ के जीन्स पिलाओ। हा हा हा। एक बार जीन्स इसके शरीर में प्रविष्ट हो गए तो फिर यह हमेशा के लिए हमारा गुलाम बन जाएगा। AADAMKHORON की भीड़ में घिरा असहाय ध्रुव, लेकिन फिर क्या हुआ? वह ध्रुव के पीछे पीछे पहरेदार की तरह लगी आकृति कौन थी? जानने के लिए पढ़िए खून जमा देने वाला दूसरा और अंतिम भाग, स्वर्ग की तबाही। चलिए दोस्तों, ध्रुव की का दूसरा कॉमिक स्वर्ग की तबाही जल्द ही अपलोड करूँगा, लेकिन उससे पहले रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और जहाँ हो सके शेयर करें। धन्यवाद। मिलते हैं ध्रुव की दूसरे अंक में।